Hello friends, good morning friends. Friends, last lecture में हम लोग सुपर टेट के सुपर टेट के सेवन प्रैक्टिस सेट के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। Super TET super TET okay, super TET के कितने प्रैक्टिस नंबर सेवन तक डिस्कस कर चुके हैं। आज का जो हम लोगों का जो प्रैक्टिस सेट होगा वो प्रैक्टिस सेट कौन सा होगा? प्रैक्टिस सेट आठ होगा। और आज के जो आज का प्रैक्टिस सेट आठ होगा उससे केवल हम दस क्वेश्चन अभी आज मॉर्निंग में करेंगे और जो दस क्वेश्चन होंगे हम लोग इवनिंग में करेंगे। ओके, तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते रहें और वीडियोस को लाइक करते रहें और शेयर करते रहें। तो हम लोग कंटिन्यू करते हैं, फटाफट क्वेश्चन करते हैं। प्रैक्टिस सेट आठ, ओके, तो आप लोग वहाँ पे नोट डाउन कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जो पहला क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, क्रमागत सोलह तक, यानी कि सोलह तक कंटिन्यू। क्रमागत का मतलब होता है कंटिन्यू, ओके, क्रमागत, क्रमागत सोलह तक, सोलह तक सम संख्या, ओके, सम संख्याओं का योगफल, सम संख्याओं का योगफल बताना है। क्या बताना है? योगफल बताना है। तो 16 क्रमागत 16 संख्या नहीं करनी है, 16 तक, तो 16 तक जितनी भी संख्याएं आएंगी हम उनको लिख लेंगे। ओके, तो यहाँ पे जो जो होगा वो कितना होगा, एक फार्मूला होता है, एक ये होता है कि एन बाई टू और अंदर होता है कितना, वो होता है एन प्लस वन। ओके, कितना होता है एन प्लस वन। तो एक तो ये होता है और एक जब सम, यानी कि 16 तक जितनी भी संख्या होंगी उनका सम हमें फाइंड आउट करना है, तो उसके लिए फार्मूला हो जाएगा एन बाई टू और ब्रैकेट में कितना हो जाएगा N by two plus one. Okay, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे हो जाएगा कितना, 16 है तो सोलह बटे दो यानी उसका आधा हो जाएगा, और ये अंदर कितना हो जाएगा यानी कि वही आधा सोलह बटे दो और प्लस वन, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आठ और एक यहाँ पे कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा बहत्तर। ओके, तो कितना आ जाएगा सेवेंटी टू। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे होगा फ्रेंड्स, दूसरा नंबर, दूसरे नंबर में कह रहा है कि एक भिन्न लिखी हुई है कुछ, एक बटे पांच लिखा है, तीन बटे दो लिखा है और एक लिखी है पांच बटे चार। ओके, इनका लासा फाइंड आउट करना है। क्या निकालना है? लासा। तो कोई भी संख्या अगर इस तरीके से भिन्न हो तो लासा निकालने के लिए जो भी कभी अगर लासा निकालना होगा तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे लासा। ओके, फिर नीचे लिखेंगे मासा। अगर मासा निकालना होगा तो ऊपर लिखेंगे मासा और फिर नीचे लिखेंगे लासा। तो ये हमेशा याद रखना। तो हमें लासा निकालना है इसलिए इस फार्मूले का यूज करेंगे। तो क्या होगा, यानी कि लासा लघुत्तम समापवर्त और किसका लासा, एक तीन पांच का, और नीचे मासा किसका, जो हर में दिए हैं पांच दो तो ये चार। ओके, तो इसका यहाँ पे लासा कितना हो जाएगा, पाँच तो पंद्रह हो जाएगा, और नीचे कितना हो जाएगा, यहाँ पे दो लिखा है, पाँच लिखा, चार लिखा है, इसलिए कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो कितना यहाँ पे आ जाएगा, पंद्रह। ओके, कितना आ जाएगा फ्रेंड्स, फिफ्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे ये लिखा हुआ है तीस की पावर, ओके, तीस की पावर पचास, तीस की पावर पचास, तीस की पावर पचास को, इसको अगर इकतीस से भाग करेंगे, भाग करने पर, भाग करने पर कितना शेष बचेगा ये बताना है। तीस की पावर पचास को इकतीस से भाग करने पर कितना शेष बचेगा, तो इसको हम लोग लिखेंगे क्या, यहाँ पे जो घात है सिस्टमेटिक लिख लीजिएगा, जो घात है वो सम है, क्या है, वो सम है, और जब सम होगी तो उसको अगर n एक प्राकृतिक संख्या है तो उसको क्या लिख सकते हैं, टू एन लिख सकते हैं। ओके, अब यहाँ पे जब <coughs> और आधार जो है, यानी जिसके ऊपर घात है, जो आधार है वो कितना है, तीस है। ओके, तो यहाँ पे जो तीस होगा, अब यहाँ पे कितने से भाग करना है, इकतीस से भाग करना है, तो इकतीस कैसे लिखा गया है, वो तीस प्लस वन के हिसाब से लिखा गया है। ओके, जैसे भाग करेंगे, जैसे भाग किया तो तीस एक कम तीस, तो शेषफल कितना बचेगा फ्रेंड्स, शेषफल कितना बचेगा, एक। तो ये इस तरीके से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। गुणनखंड है पच्चीस x square minus ten x and plus one minus छत्तीस वाई स्क्वायर, इसके हमें गुणनखंड करने हैं। तो यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है पच्चीस इतना, तो इसको अगर हम लोग लिखेंगे तो इतनी चीज को हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे हम इसको लिखेंगे पांच एक्स का होल स्क्वायर माइनस दस x and plus one minus छत्तीस वाई स्क्वायर। इतनी जो चीज लिखी हुई है इसको हम लोग लिख सकते हैं, कितना लिख सकते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं पांच एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर, पांच एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर माइनस छत्तीस वाई स्क्वायर। अगर यहाँ, अब यहाँ पे A square plus B square है तो ये कितना हो जाएगा, पांच x plus six y and minus one, और नेक्स्ट में कितना हो जाएगा, पांच x and minus six y minus one, ये हो जाएगा, ये फैक्टर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर हो गया फोर। अब यहाँ पे five question number, question number five पे आते हैं हम लोग। तो पांच नंबर में क्या दिया हुआ है, कह रहा है एक चक्रीय चतुर्भुज है। कैसा है, एक चक्रीय चतुर्भुज है, चक्रीय सिंबल चतुर्भुज का, चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी में। एक ए बी सी डी चक्रीय चतुर्भुज है, यहाँ पे ए बी की वैल्यू दी हुई है पाँच सेंटीमीटर, ओके, और बी सी की वैल्यू दी हुई है, बी सी की वैल्यू दी है फोर सेंटीमीटर, और सी डी की वैल्यू दी हुई है तीन सेंटीमीटर, ओके, और डी ए की वैल्यू दी हुई है, वो दी है छह सेंटीमीटर। यहाँ से विकर्णों का गुणनफल निकालना है। किसका? किसका निकालना है? विकर्णों का, विकर्णों का गुणनफल, ओके, ये विकर्णों का गुणनफल निकालना है। तो यहाँ से एक फिगर हम फटाफट बनाएँगे चक्रीय चतुर्भुज का। तो अगर यहाँ से विकर्ण निकालें, जैसे अगर हमने यहाँ से फिगर बना दिया, ये क्या है, एक सर्कल बना दिया, इसी में हमने एक ए बी सी डी बना दिया, यहाँ लिख दिया ए, यहाँ लिख दिया बी, यहाँ लिख दिया सी, यहाँ लिख दिया डी। अब ए बी की वैल्यू कितनी है, पाँच हो गई, ओके। अब बी सी की वैल्यू कितनी है, यहाँ पे हम लोगों ने चार लिख दी। अब सी डी की जो वैल्यू है यहाँ पे कितनी लिख दी, तीन लिख दी, और डी ए की वैल्यू यहाँ से छह लिख दी, ओके। जब यहाँ से विकर्णों की संख्या निकालेंगे तो विकर्ण कौन कौन से हो जाएँगे, एक ये हो जाएगा ए सी हो जाएगा और एक हो जाएगा यहाँ से बी डी। तो ओके, तो यहाँ से ए सी इंटू बी डी जो होगा उसकी वैल्यू कितनी आएगी, यानी ए सी की वैल्यू कितनी आएगी, ए सी की वैल्यू हो जाएगी कितनी, पाँच। यानी कि यहाँ से अगर हम लोग निकालेंगे तो एक चीज यहाँ से ये आएगी कि पाँच गुणे तीन एंड प्लस कितना हो जाएगा, चार छंग चौबीस। तो गुणा कर देंगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा, तो ये हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह, यानी इसके गुणनफल और ये गुणनफल, तो यहाँ से पाँच तीन पंद्रह, छह चौक चौबीस, ये कितना हो जाएगा उनतालीस ऐड कर देंगे। यहाँ से आप लोग करके देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन छठे नंबर में क्या कह रहा है, सिक्स में ये कह रहा है छठा क्वेश्चन, ये एक समांतर चतुर्भुज का आधार दिया हुआ है, ओके, समांतर चतुर्भुज का आधार दिया है, तो एक इस तरीके से समांतर चतुर्भुज बनाएँगे, ये इस तरीके से इसका आधार दिया हुआ है, आधार कितना दिया है, पंद्रह सेंटीमीटर दिया हुआ है। और फिर उसके बाद कह रहा है कि सॉरी ये आधार नहीं, ये जो है समांतर भुजाओं के बीच की दूरी पंद्रह दी हुई है, आधार दिया हुआ बीस, ओके, इसका क्षेत्रफल निकालना है। क्या निकालना है, उसके द्वारा यहाँ पे कह रहा है उसके द्वारा विकर्ण द्वारा विभाजित त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है। कैसा त्रिभुज, ये विकर्ण है, ओके, अब विकर्ण के द्वारा ये त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है। तो जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा, जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, एक बटे दो, और जो भी समांतर यानी उसका आधा कर देंगे समांतर चतुर्भुज का, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, ओके। तो एक बटा दो तो ऑलरेडी होगा ही, कितना हो जाएगा बीस गुणित पंद्रह, तो निकाल लेंगे तो 150 सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर, ओके। सात नंबर पे चलते हैं, question number seven. Question number seven में ये कह रहा है कि प्रथम आठ प्राकृतिक संख्याओं के घनों के समा, घनों का समांतर माध्य निकालना। प्रथम आठ प्राकृतिक संख्याओं के घनों का समांतर माध्य निकालना है। तो समांतर माध्य क्या होगा? प्रथम आठ जो है प्राकृतिक संख्याएं जो होंगी, तो यहां से हम लोग लिखेंगे समांतर माध्य बराबर एन एन प्लस वन का होल स्क्वायर बटे दो अंदर ही रहेगा, तो कितना हो जाएगा? आठ है, आठ प्लस एक बाई टू का होल स्क्वायर, तो यहां से हो जाएगा आठ और ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा नौ, नौ नौ इक्यासी बटे दो दूनी चार, चार दूनी आठ, गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा? एक सौ बासठ। तो थोड़ा सा आज इतने क्वेश्चन और जो रिमेनिंग जो क्वेश्चंस होंगे हम लोग शाम को पक्का करेंगे। आप लोग वीडियोस को देखते रहिएगा, सब्सक्राइब करते रहिएगा। Okay, thank you, take care.